नमस्ते में प्रिती, एम न्योज में आप सभी का स्वागत है भावी चीवन के लिए शुप का नय लिखा था ये समझाना मुश्किल है कि आखिर ये मैसेश किसने किस के लिए लिखा है लेकिन इसमें लिखा संदिश पढ़कर किसी की भी आखों में आसु आ जाएंगे बुलडाना में हुए एक प्राइवेट बस हाथसे में कहीं लोगों की जिंदगी बरबात हो गई है और कहीं लोगों के सपने भी तूट गए है कैलास कंगाव ने अंबेगाव तालुका के निरा गोडसर में पंडी चवाला नेरू विद्धाले में शिक्षक थे लड़की की एडमिशन प्रक्रिया के बाद कैलास अपनी पत्नी और बेटी की साथ पुने लौट रहे थे कैलास की बेटी सही ने अंबिपेस की पड़ाई की थी लड़की डॉक्टर बन गई अब लड़का वकील बनना चाहता था लेकिन अब बेटे की सफलता देखने के लिए उनकी माता-पिता बहन इस दुनिया में नहीं है बेटे की साथ इस कपल की आकरी फोटो भी सामने आई है तेजस नहीं नोकरी के लिए पुने चला गया था तेजस अपने सपने को पूरा करने और अपने माता पिता की कठिनाईयों को काम करने के लिए वर्दा छोड़कर पुने चला गया था पुने में नौकरी जॉइन करने जा रही तेजस का एक बस दुर्खटना में दुर्भा के पुर्णा अंत हो गया तेजस पोवले ने अभी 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 अपनी इंजिनियरीन की शिक्षा पुरी की थी इसके तुरंद बाद उन्हें पुने में नौकरी भी मिल गई जैसे ही वह नौकरी जॉइन करने के लिए निकला पर बस एक्सिडन्ट में उसकी मौत हो गई बुर्णा जिले के सिंदकित राजा तालुका के पिंपल खुटा गाव के पास हुए एक भयानक हाथसे में पुरुशाली वानकर शोबा वानकर और ओवी वानकर की मौत हो गई उसी बस में यात्रा कर रहे तेजस पेकाले ब्रुतक पुरुशाली वानकर के मामा थे इस हासे में तेजस की भी मौत हो गई शोबा वनकर रुशाली की सासे बताया गया कि करिब एक साल के ओवी को कुछ मेंने पहले रुशाली और रुशाली के पती में गोद लिया था बता दे कि इसके बीच पुलिस को दुर्खटना ग्रस्त बस में मृत्री यात्रियों की पैचान करने की बड़ी चुनोती का सामना करना पड़ रहा है पुलिस का कहना है कि इसके लिए डियने टेस्ट के अलावा कोई विकल्प भी नहीं है